Social media, digital India, digital India, हो रहा है अपना तो digital India, digital India, digital India, हो रहा है अपना तो digital India.
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Work Finish. जैसे कि इस वीडियो का टाइटल और इंट्रो से आप समझ गए होंगे कि इस वीडियो में क्या बताने वाले हैं। मैं चाहूँगा इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप थोड़ा सा पढ़े लिखे हो, आपको हिंदी अच्छी तरह से आ जाता है, इंग्लिश थोड़ा कम आता है या फिर नहीं आता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हिंदी आपको श्योर आना चाहिए, पढ़ना लिखना हिंदी चाहिए ही चाहिए। तो चलिए इस वीडियो में बात करेंगे, जैसे कि इस वीडियो का थंबनेल आपने देख लिया, digital india. Digital india का सर्विस से आप जुड़िए। जो सरकारी सर्विस होता है उसमें काफ़ी सारा सरकारी सर्विस है, जिसमें 400 से ज़्यादा सर्विस है। थंबनेल में मिस्टेक से हम 300 लिख दिए हैं, लेकिन 400 सर्विस इसमें मिलेगा और इसमें आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हो। जैसे कि अभी पूरे इंडिया में 4 लाख से ज़्यादा लोग जुड़ चुका है और वो घर बैठे कमा रहा है। तो आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे। इसमें एक छोटा सा एग्ज़ाम देना होता है, वो एग्ज़ाम ऑनलाइन होता है, उसके लिए ऑनलाइन ही रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है और बहुत ही सिंपल है। आपको इस वीडियो में बता देंगे हम कि एग्ज़ाम के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, एग्ज़ाम पास कैसे करना है, उसके बाद digital india से जुड़ने का प्रोसेस क्या रहेगा, मतलब सभी सर्विस मिलेगा आपको उस digital india पोर्टल में। Digital india पोर्टल मतलब CSC के बारे में बात कर रहे हैं, जो CSC में लगभग CSC में आधे सर्विस जो है गवर्नमेंट का है। तो आप गवर्नमेंट सर्विस से जुड़िए और घर बैठे आप लगभग 20 से तीस हज़ार कमाई कीजिए। और जैसे ये काम आपको मिल जाता है उसके बाद आप अपने पीछे ही आप अपने पीछे कुछ लोगों को जोड़ सकते हो और उसे भी काम दे सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत सारा काम होता है। लगभग 300 से ज़्यादा, लगभग 400 सर्विस में है, तो आप 400 सर्विस में काम नहीं कर पाओगे। तो उस टाइम आपको स्टाफ रखना पड़ेगा, उसको अपने आईडी में ऐड करना पड़ेगा। तो पूरा प्रोसेस बताएंगे, आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप बेरोजगार हो, पढ़े लिखे हो, तो ये काम घर बैठे ही कर सकते हो। और ये काम करोगे तो होगा क्या, आपका एक अच्छा पहचान बनेगा, लोगों, लोगों के सामने आपका थोड़ा इज्जत बढ़ेगा, क्योंकि बहुत सारा काम इसमें है। अभी हम लिस्ट भी आपको दिखाएंगे क्या-क्या काम है और कितना प्रॉफिट होता है, इतना इसमें कितना कमीशन मिलता है, वो सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर देंगे। हो सकता है वीडियो लंबा हो जाए, लेकिन आप वीडियो स्किप मत कीजिए। अगर आप बेरोजगार हो और कोई काम ढूंढ रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ये बता देना चाहते हैं, आप मेरे चैनल Work Finish में अगर नए हो तो चैनल को Subscribe कीजिएगा, साथ में इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Subscribe करने से आपका प्रॉफिट क्या है, Subscribe करोगे तो आने वाले टाइम में csc digital india के पोर्टल के बारे में जानकारी मिलते रहेगा, जैसे इसमें आपका क्या क्या सर्विस है, कैसे काम करना है, वो सारा जानकारी इसी के चैनल के माध्यम आपको जानकारी मिलते रहेगा। तो चलिए सबसे पहले हम आ जाते हैं, आपको id password मिलेगा कैसे, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसको हम लॉग आउट कर देते हैं। ये देखो इसे हम लॉग आउट कर दिए हैं, इसे हम फिर से टाइप कर देते हैं। इसका जो भी लिंक है, सारा लिंक जो इम्पोर्टेंट लिंक है, सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये रहा csc Digital Seva। इंडिया को डिजिटल बनाने के लिए एक सबसे बड़ा, एक सबसे बड़ा हाथ है csc का, क्योंकि csc में लगभग चार लाख से ज़्यादा लोग इसमें जुड़ चुका है, सभी काम कर रहा है और बहुत सारी सर्विस, जैसे कि फिर से बता रहा हूँ, तीन सौ से चार सौ लगभग सर्विस इसमें है, अवेलेबल है। तो चलिए यहाँ पर देखो, सबसे पहले कुछ होम पेज इस तरह देखने को मिलेगा। शायद बहुत सारे वैली को जो इसमें जुड़ जाता है, जिसको इसका id password मिल जाता है, उसको csc vle बोला जाता है, ठीक है, विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर। तो कुछ इस तरह का होम पेज होता है इसका। चलिए हम इसे लॉगिन कर लेते हैं और आपको दिखा देते हैं, जानकारी दे देते हैं कि इसके अंदर आपको क्या-क्या सर्विस मिलेगा, इसका आईडी कैसे लेना है, एग्जाम कैसे देना होता है, एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करना पड़ता है। तो मैं ऑलरेडी ले चुका हूँ और ये इसमें लगभग हम तीन साल से काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखो कुछ इस तरह का इसका होम पेज रहेगा। जो नया सर्विस आता है वो शॉर्टकट में शो करता है, ठीक है। यहाँ पर देखो ये चारों सर्विस अभी नया नया ऐड हुआ है, इसलिए यहाँ ये चारों शो कर रहा है। बाकी यहाँ रिसेंट ट्रांजैक्शन, जितना भी ट्रांजैक्शन आपके आईडी से होगा, जो भी सर्विस है उसका कुछ बैलेंस कटता है, उसमें कुछ आपको कमीशन देता है। तो कमीशन भी दिखाएंगे, कितना किसमें कितना कमीशन मिल रहा है वो भी दिखाएंगे, इसलिए हो सकता है वीडियो लंबा होगा। तो यहाँ पर देखो जो भी लास्ट का टेन ट्रांजैक्शन यहाँ आपको दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पर जितना भी ट्रांजैक्शन करोगे, सबसे पहले ऊपर डैशबोर्ड का हम जानकारी दे देते हैं। देखिए इसमें क्लिक करेंगे हम तो यहाँ आपका नाम शो करेगा, आपका ईमेल आईडी शो करेगा, बाकी ये सर्विस आपको जो यहाँ नीचे शो कर रहा है वो करेगा ही करेगा। यहाँ पर देखो सबसे पहले वाटर का ऑप्शन है, वाटर में क्लिक करोगे तो वाटर वाले ऑप्शन में जो भी सर्विस है यहाँ अवेलेबल वो शो करेगा। उसके बाद सर्विस, फिर गवर्नमेंट का जितना भी सर्विस है यहाँ पर क्लिक करोगे, गवर्नमेंट का जितना भी सर्विस है यहाँ पर शो करेगा। तो यहाँ पर देखो गवर्नमेंट का जो भी सर्विस है यहाँ शो कर रहा है। तो बहुत सारा सर्विस है, आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाओगे लेकिन ये खत्म नहीं होगा। यहाँ पर देखो बहुत सारा सर्विस है, तो ये सारा गवर्नमेंट का सर्विस है। जैसे कि मैं कुछ उदाहरण बता देता हूँ, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना यहाँ से अप्लाई कर सकते हो, एग्रीकल्चर इंश्योरेंस खाता यहाँ से ओपन कर सकते हो, और भी बहुत सारा सर्विस यहाँ पर आप पढ़ सकते हो। एक एक करके बताने जाएंगे तो लगभग दो घंटा क्रॉस हो जाएगा वीडियो, इसलिए हम इस वीडियो को पंद्रह मिनट के अंदर ही खत्म करने वाले हैं। उसके बाद यहाँ देखो फी पेमेंट, किसी भी एग्जाम के लिए जो सरकारी एग्जाम होता है उसका फी यहाँ से पेमेंट कर सकते हो। एजुकेशन में जो भी एजुकेशन सर्विस होता है वो यहाँ सारा शो करेगा। एजुकेशन वा-, एजुकेशन वाले टाइप में भी बहुत सारा सर्विस है। ग्रामीण नौकरी, इसमें एक ऑफर चल रहा है अभी, इसमें सौ कैंडिडेट को रजिस्ट्रेशन करोगे तो एक मॉर्फो डिवाइस फ्री देगा। तब अगर आपके पास CSC I D है तो ऑलरेडी इसमें आके लॉगिन कीजिएगा और इसे चेक कीजिएगा। बहुत सारा एजुकेशन वाले ऑप्शन में भी यहाँ सर्विस आपको मिल जाता है। फिर ट्रैवल में flight ticket, rail ticket, bus ticket सारा यहाँ बुक कर सकते हो। एजुकेशन वाले बता दिए, फाइनेंस का भी जितना भी सर्विस है यहाँ अवेलेबल रहेगा। फाइनेंस में क्लिक करोगे, हेल्थ वाले ऑप्शन में जो भी हेल्थ का सर्विस मिलेगा आपको वो सारा हेल्थ वाले ऑप्शन में मिलेगा। ई स्टोर, सर्विस, गवर्नमेंट, ये तो आपको पता चल गया। अभी आपको सभी सर्विस चेक करना है तो यहाँ पर सर्विस में क्लिक करोगे, फिर यहाँ पर देखोगे वो सारा सर्विस यहाँ आपको शो करेगा। जैसे कि अगर स्क्रॉल डाउन करोगे तो करते रहोगे लेकिन ये ख़त्म नहीं होगा। जैसे कि 400 जब तक 350 या 400 जब तक क्रॉस ना कर जाओ ये ख़त्म नहीं होते जाएगा, ठीक है। अब चलिए हम बता दें जो मेन टॉपिक है इसमें इसमें आपको सबसे पहले बैंकिंग का क्या मिल जाता है, जैसे C S P, I C I C I का मिल सकता है, एच डी एफ सी का मिल सकता है या फिर एक्सिस बैंक का मिल सकता है। अब जिसके लिए आवेदन करोगे उसी बैंक का सी एस पी मतलब बी सी पॉइंट आपको देगा, साथ में आधार सेंटर मिलेगा। अगर आप इसका आईडी लेते हो तो digital india मतलब csc का id password लेते हो तो, तो पूरा प्रोसेस बताएंगे। जैसे कि इसका अभी जानकारी हम दे दिए कि ये पोर्टल होता कैसे है। चलिए इस पोर्टल के बारे में और जानकारी हम बाद में आपको देते हैं, जैसे कमीशन कितना मिलता है कमीशन भी दिखाएंगे, साथ में वॉलेट वॉलेट वगैरह का सारा चीज़ दिखाएंगे, पैन कार्ड वगैरह का सभी चीज़ दिखाएंगे। पहले हम बात करते हैं आखिर ये आईडी आपको लेना है तो कैसे लेना है। तो सबसे पहले आपको आ जाना है यहाँ पर, इसका जो भी लिंक है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, ठीक है। मतलब जो भी इम्पोर्टेंट लिंक होगा वो सारा लिंक आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो अगर डिस्क्रिप्शन बॉक्स क्या है वो आपको जानकारी नहीं है तो एक वीडियो में चला के दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए ये वीडियो मैंने चलाया, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स किसे कहते हैं इसको हम थोड़ा स्किप कर देते हैं, सॉरी
Mystic Bronze of No 20.
इसे हम स्टॉप कर दिए। अब यहाँ पर देखो यहाँ शो मोर में आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखो यहाँ शो मोर में जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो जो भी इम्पोर्टेंट लिंक है वो यहाँ ऐसे रहेगा, ठीक है। वीडियो देखोगे शो मोर में क्लिक करना, या फिर अगर मोबाइल में देखोगे तो इस टाइटल में क्लिक कर देना, खुल जाएगा। फिर ये सब होता है इम्पोर्टेंट लिंक। तो चलिए ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स के बारे में आपको पता चल गया। तो सबसे पहले आपको आ जाना है यहाँ पर, इसका जो भी लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। तो सबसे पहले आपको क्या ज़रूरत पड़ेगा, सबसे पहले आपको टीसी के लिए रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, टेली इंटरप्रेन्योर कोर्स। तो वो कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, सबसे पहले आप यहाँ पर आओगे, यहाँ पर देखिए एक csc का ऑप्शन है, csc registration प्रोसेस। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, csc आईडी क्लिक करोगे, फिर csc registration प्रोसेस में आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे साथ में वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा, आप घबरा मत, यहाँ पढ़ भी सकते हो, साथ में वीडियो भी देख सकते हो। वीडियो का लिंक यहाँ पर अवेलेबल कर देंगे या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना। तो यहाँ पर देखो जैसे ही आते हो तो यहाँ प्रोसेस बताया गया है कि कैसे csc के लिए रजिस्ट्रेशन करना है। उससे पहले आपको TEC registration करना पड़ता है। तो यहाँ पर देखो TEC इंटरप्रेन्योर कोर्स कैसे रजिस्ट्रेशन करना है यहाँ पर क्लिक करके जान सकते हो।
अभी हम नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और आपको दिखाएंगे टीएससी का ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर देखो CSC registration यहाँ से कर सकते हो, इसमें क्लिक करोगे CSC registration के ऑफिशियल पेज में जाओगे, ठीक है। जो इसका id password यहीं से आप ले सकते हो, यहीं से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन, यहाँ पर देखो यहाँ सेलेक्ट करने का ऑप्शन है cscvle, TEC number मांग रहा है, TEC सर्टिफिकेट नंबर। तो पहले आपको TEC पास करना पड़ेगा। तो TEC पास करने के लिए यहाँ पर इस लिंक में आपको क्लिक करना है, जैसे कि यहाँ बताया गया है रजिस्ट्रेशन कोर्स, तो यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ फिर से दिखा देता हूँ tele centre entrepreneur course registration, यहाँ पर क्लिक करोगे ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर देखो क्या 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 बताया गया है, आप यहाँ पर ध्यान से पढ़ लीजिएगा। साथ में देखो उसमें एक TEC में एग्जाम होता है, तो उसका एग्जाम का क्वेश्चन आंसर यहीं पर आपको मिल जाता है। यहाँ पर देखो क्लिक करें में क्लिक करोगे तो पीडीएफ डाउनलोड होगा। अगर आप वीडियो के माध्यम से एग्जाम देना चाहते हो तो ये वीडियो देख लेना, यहाँ वीडियो लिंक दिया गया है, इस वीडियो को लाइव देख के आप एग्जाम भी देख सकते हो, मतलब सारा क्वेश्चन आंसर इस वीडियो के अंदर भी मिल जाएगा। नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर देखो इस वीडियो में आपको ये बताया गया है कि आप टेली सेंटर इंटरप्रेन्योर कोर्स में रजिस्ट्रेशन कैसे करोगे, मतलब कंप्लीट बता दिए हैं इसमें, आपको रजिस्ट्रेशन लाइव करके दिखाए हैं, ये वीडियो देख लीजिएगा। अब बात करते हैं अगर आपको जानना है कि क्या-क्या सर्विस है, तो सारा सर्विस का लिस्ट आपको यहाँ पर दे दिए हैं। यहाँ पर देखो CSC all service list 2020, तो यहाँ पर इसका जो भी लिंक है इसको भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। यहाँ पर आ जाइएगा, जो भी कंडीशन यहाँ पर लिखा गया है वो पढ़ लीजिएगा। और देखिए पॉपुलर सर्विस जो CSC पोर्टल में, जो इस पोर्टल में सबसे पॉपुलर जो सबसे ज़्यादा चलता है वो उस सर्विस का लिस्ट अलग से दे दिया है। यहाँ पर देखोगे आयुष्मान भारत स्कीम, पीएम किसान, ये सारा पॉपुलर है अभी CSC में, मतलब इन सारे सर्विस में ज़्यादा लोग आता है, ज़्यादा रजिस्ट्रेशन करवाता है। साथ में HDFC BC point registration कर सकते हो, ICICI के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, एक्सिस बैंक के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, और भी बहुत सारा पैन कार्ड, इंश्योरेंस सारा सर्विस है, लोन का सर्विस है, CSC एकेडमी जो एजुकेशन सर्विस है वो सारा सर्विस पॉपुलर है, इसलिए यहाँ पर इसका अलग से बता दिए हैं पॉपुलर सर्विस इतना है। फिर देखो नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे, आप देखो नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाओ इसका सर्विस खत्म नहीं होगा, ये सारा सर्विस अवेलेबल है इस पोर्टल में, इस पोर्टल में, ठीक है। आप अगर सर्विस चेक करना चाहते हो तो यहाँ आके पढ़ सकते हो क्या क्या सर्विस है। यहाँ पर देखो ये हो गया आपका 30 नंबर तक हो गया, ये आपका आ गया तिरसठ, पैंसठ, अड़सठ, सत्तर, पचहत्तर नंबर तक। हालांकि सभी सर्विस यहाँ पर लिस्ट नहीं कर पाए हैं, अगर सभी सर्विस लिस्ट करना, करने जाएंगे तो अभी हमको 2 पेज में पोस्ट लिखना पड़ेगा तब जाके होगा। तो इसलिए जो भी इम्पोर्टेंट है, जो सा-, जो, जो सर्विस ज़्यादा चलता है वही सर्विस यहाँ लिस्ट किया गया है। यहाँ पर देखोगे सर्विस ख़त्म ही नहीं होगा, बहुत सारा जो भी सर्विस है जो सबसे ज़्यादा चल रहा है अभी और जिसमें कमीशन ज़्यादा है वो उसी सर्विस का यहाँ लिस्टिंग कर दिए हैं, यहाँ पर दे दिए हैं, आप आके देख लीजिएगा। जैसे कि मोबाइल रिचार्ज वगैरह सारा लिस्टिंग यहाँ पर कर दिए हैं। अगर आप इस लिंक में आते हो तो यहाँ पर देखिए Digital Seva का लिंक मतलब लॉगिन लिंक मिल जाता है। डिजिटल सेवा में एक डीजी पे का ऑप्शन है, वो भी यहाँ पर मिल जाता है, जो एपीएस यूज होता है। CSC में एक एपीएस सिस्टम जो चलता है उसे डीजी पे बोला जाता है। तो डीजी पे एपीएस सिस्टम है, तो उसमें एक सॉफ्टवेयर द्वारा चलता है, आपको वेब में नहीं चलता है, वो सॉफ्टवेयर द्वारा चलता है। तो वो सॉफ्टवेयर यहीं से डाउनलोड कर सकते हो। देखिए यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो डीजीपे के ऑफिशियल वेबसाइट में चले जाओगे, जो जो कि CSC द्वारा ही ये डेवलप किया गया है। यहाँ पर देखिए डीजीपे डाउनलोड डीजीपे, अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करना है तो मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो यहीं से। अगर आप CSC में रजिस्ट्रेशन करते हो तो आपको डीजी मेल भी एक मिलता है, जैसे कि जीमेल अकाउंट हो गया, उसी तरह जी डीजी मेल अकाउंट एक मिलता है। तो अभी हम दिखा देते हैं आपको टीएससी वाला ऑप्शन, ठीक है। सबसे पहले हम टीएससी वाला ऑप्शन में जाएंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर लिखा गया है, ये भी पढ़े, यहाँ पर लिखा गया है CSC रजिस्ट्रेशन कैसे करें, यहाँ से जान सकते हो। TEC रजिस्ट्रेशन कैसे करें, TEC एग्जाम पास कैसे करें, वो भी यहाँ पता चल जाएगा। आईसीआईसीआई बैंक रजिस्ट्रेशन कैसे करें, एचडीएफसी बैंक बीसी कैसे रजिस्ट्रेशन करें, जो भी है यहाँ सारा लिंक दिया गया है। जैसे कि अभी हम क्लिक कर देंगे TEC पास कैसे करें, यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ एक नया टैब ओपन हो जाएगा और यहाँ सारा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखो, वो एग्जाम दोगे तो 100 में से इक्यासी परसेंट आप ला पाओगे अगर इसके थ्रू दोगे, जो अभी हम यहाँ पर आपको दिए हैं। यहाँ पर देखोगे ये सारा क्वेश्चन आंसर है। यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन, और इसका आंसर, दो आंसर वहाँ शो करेगा। इसमें जो रेड कलर है वही आंसर सही होगा, उसी में आपको टिक करना है। हालांकि यहाँ वीडियो देखोगे, नीचे वीडियो है, यहाँ पर देखो ये वीडियो देख लेना, इस वीडियो द्वारा भी समझ में आ जाएगा आपको। हालांकि जो भी इंपॉर्टेंट लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वो सारा लिंक मिल जाएगा। तो चलिए टीईसी के ऑफिशियल वेबसाइट में आपको हम ले चलते हैं, फिर आपको समझ में ज़्यादा आएगा कि वहाँ कैसे रजिस्ट्रेशन होता है, ठीक है। देखिए हम न्यू टैब ओपन कर लिए हैं, TEC टाइप कर दिए। यहाँ पर देखो ये टीईसी का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर देखो यही आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन में क्लिक करोगे और यहाँ अपना नाम, mobile number, email ID, father नाम, state, district, address, gender, DOB और एक फ़ोटो अपलोड करके सबमिट कर देना है। यहाँ पर पेमेंट करना होता है, ठीक है। यहाँ पर TEC रजिस्ट्रेशन करोगे तो यहाँ चौदह सौ उनासी मतलब लगभग पंद्रह सौ रुपया मान के चलो, पंद्रह सौ रुपया पेमेंट करना पड़ता है। फिर असाइनमेंट कंप्लीट करना पड़ता है, फिर एग्जाम होता है, ठीक है। एग्जाम देने के लिए आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा, आपके सिस्टम आपके लैपटॉप में ही हो जाएगा। उसका वीडियो हम पहले बना चुके हैं, चलिए हम आपको दिखा देते हैं चैनल में। यहाँ पर Work Finish में आओगे तो यहाँ पर देखोगे TEC एग्जाम लाइव, ये वीडियो है जो 27 मिनट का वीडियो है। इस वीडियो में आपको दिखाएं कि TEC रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और एग्जाम कैसे देना है। लाइव दिखा दिए है इस वीडियो में, आप देख लीजिएगा ये वीडियो। इस चैनल में विजिट कीजिएगा और देखिएगा जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो देख लीजिएगा। अब चलिए हम वापस चलते हैं डिजिटल सेवा पोर्टल में। यहाँ पर देखिए अगर आपने TEC रजिस्ट्रेशन किया, TEC पास भी कर लिए, आप TEC सर्टिफिकेट नंबर से आपने CSC रजिस्ट्रेशन भी कर लिया, तो CSC रजिस्ट्रेशन जैसे ही करोगे उसके लगभग पंद्रह दिन बीस दिन बाद आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी में id password आता है, उस id password से आप लॉगिन करोगे। अभी जो हम लॉगिन किए यहाँ उसी तरह लॉगिन करना है। लॉगिन करोगे तो इस तरह का ऑप्शन मिलेगा। और कुछ चीज़ें मैं भूल रहा हूँ, चलिए वो भी दिखा देते हैं। जैसे कि इसका आपको id password मिल जाता है, उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है और उसमें एक आईडी कार्ड भी मिल, मिलता है, ताकि आपसे कोई पूछे कुछ इंक्वायरी वगैरह किसी दिन कोई करे तो आप अपना सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड भी दिखा सकते हो। यहाँ पर देखिए आप जैसे आपको id password मिल जाएगा, माय अकाउंट में अगर क्लिक करोगे और जो आपको आईडी मिलेगा वो आईडी यहाँ पर डालना है, कैप्चा में क्लिक और ये कैप्चा कोड भरना है। चलिए हम दिखा देते हैं आपको सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड भी दिखा देते हैं। जो भी आपको आईडी मिलेगा वो आईडी डालना है, फिर यहाँ जो भी यहाँ ये कैप्चा शो कर रहा है वो डालना है, इसमें आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट ज़रूरत पड़ेगा, आपका मंत्रा का हो, मर्फो का है, जो भी है वो अटैच होना चाहिए आपके सिस्टम में। फिंगरप्रिंट डिवाइस, मंत्रा, मर्फो जो भी है वो यहाँ पर अटैच होना चाहिए। फिर यहाँ पर अपना अंगूठा लगाओगे, फिर अंगूठा लगाते ही आपका अकाउंट खुल जाएगा। यहाँ पर देखिए ये डिटेक्ट कर लिया है, हम इसमें टिक करते हैं, कैप्चा में क्लिक करते हैं और जो भी आपका डिवाइस है वो जल जाएगा। अपना अंगूठा लगाइएगा, ये लॉगिन हो जाएगा। चलिए हम दिखा देते हैं आपको, ये अंगूठा लगा दिए हैं हम। यहाँ पर देखिए ये लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद इनकरेक्ट रिक्वेस्ट, चलिए यहाँ कुछ प्रॉब्लम दे दिया, फिर से ये काम हम फटाफट कर देते हैं, फिर आपको आगे दिखाते हैं। फिर से हम यहाँ पर अपना अंगूठा लगा दिए हैं अपने फिंगरप्रिंट डिवाइस में। ये देखिए कुछ इस तरह से आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। आप अपना अकाउंट यहाँ स्टेटस चेक कर सकते हो। यहाँ पर देखिए एक सर्टिफिकेट का ऑप्शन है और एक आईडी कार्ड। तो आप जैसे सर्टिफिकेट में क्लिक करोगे आपका सर्टिफिकेट यहाँ जनरेट हो जाता है। यहाँ पर देखोगे तो इस सर्टिफिकेट को आप प्रिंट करके आप अपने दुकान में लगा सकते हो। चलिए हम इसे कैंसिल करते हैं और आईडी कार्ड में हम क्लिक करते हैं। जैसे आईडी कार्ड में क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो इस तरह से आपका एक आईडी कार्ड जनरेट होता है। यहाँ पर आप यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का ऑप्शन मिलेगा आपको, लेकिन आपको बैकग्राउंड ग्राफिक में क्लिक कर देना है। जैसे इसमें क्लिक करोगे तो आपका जो भी ओरिजिनल आईडी कार्ड है वो यहाँ शो करेगा। आप इसे प्रिंट करके लेमिनेशन करके आप अपने गले में लगा भी सकते हो। किसी मीटिंग वगैरह में जाओगे तो इसमें मीटिंग भी होता है, कभी-कभी लाइव होता है। अब जब से लॉकडाउन हुआ था तब से ये मीटिंग जो है सरकारी दफ्तर में नहीं होता है, ये लाइव मीटिंग होता है जूम ऐप द्वारा। तो इसमें बहुत सारा मीटिंग भी होता है, महीने महीने में मीटिंग भी बैठता है। तो आपको कोई टेंशन की बात नहीं है, आपको आईडी कार्ड भी मिलता है, साथ में सर्टिफिकेट भी मिलता है और साथ में यहाँ अपना केवाईसी अपडेट भी कर सकते हो। जैसे अकाउंट नंबर लिंक होगा, जो भी कमीशन आएगा अकाउंट में आ जाएगा, तो वो अकाउंट नंबर चेंज कर सकते हो, नाम, डीओबी वो सारा चेंज कर सकते हो प्रोफाइल में जाके।
तो ये सब चीज़ें आने वाले टाइम में बताएंगे। अगर आप इससे जुड़ते हो तो चैनल को Subscribe करके रखिएगा ताकि आपको इसके रिलेटेड जो भी जानकारी, नया सर्विस आए या फिर काम कैसे करना है उस सर्विस में, वो सारा जानकारी आपको मिलते रहेगा। तो चलिए इसे हम यहीं छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो आप जितना भी काम करोगे Digital Seva Portal में, चलिए हम कमीशन आपको दिखा देते हैं। यहाँ सबसे पहले हम ऑर्डर हिस्ट्री में चलते हैं। जितना भी ट्रांजैक्शन होता है, जो भी काम करते हैं, यहाँ पर हिस्ट्री में आ जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखो, ये सर्विस है किसान क्रेडिट कार्ड। किसान क्रेडिट कार्ड अभी अप्लाई होता है, बहुत कोई अप्लाई करवाता है। तो इसको हम अप्लाई किए तो कितना कमीशन मिला हम दिखा देते हैं। यहाँ पर देखो पैंतीस रुपया, पैंतीस रुपया का एक रसीद निकला। इसे हम डिटेल्स में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखो कस्टमर से आपको पैंतीस रुपया लेना है या पचास रुपया लेना है। अगर पैंतीस रुपया लोगे फिर भी प्रॉफिट है, पचास रुपया लोगे तो एक्स्ट्रा प्रॉफिट है। जैसे कि रसीद निकलेगा पैंतीस रुपया का और आपको कमीशन मिला चौबीस रुपया, ठीक है। और टीडीएस भी काटा जाता है, यहाँ देखिए टीडीएस भी काटा है नब्बे पैसा। तो लगभग आपका पैंतीस रुपया में चौबीस रुपया आपका कमीशन बिल, आपका कमीशन मिला। अब चलिए दूसरा सर्वे यहाँ पर देखो ये डेमोग्राफिक, हालांकि ये नहीं दिखाएंगे क्योंकि ये बार-बार आपको पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ जैसे कि इनकम सर्टिफिकेट बनता है तो हम इनकम सर्टिफिकेट अप्लाई किए तो दस रुपया का रसीद निकला। तो हम डिटेल्स में क्लिक करते हैं तो देखिए दस रुपये का रसीद निकला है, लेकिन आठ रुपया बत्तीस पैसा कमीशन मिला। इसमें आपका टीडीएस, इसमें आपका टीडीएस जो है इकतीस पैसा कटा, ठीक है। इसमें आठ रुपया कमीशन मिला। तो उसी हिसाब से सभी सर्विस में, लगभग सभी सर्विस में आपको यहाँ कमीशन मिलता है। जैसे कि इसमें देखोगे दो सौ रुपया दो सौ साठ पैसा है। तो चलिए इसमें क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखोगे इसमें एक सौ उन्नीस रुपया कमीशन मिला है और साढ़े चार रुपया टीडीएस कटा है। तो एक सौ उन्नीस रुपया अगर दो सौ रुपया में एक सौ उन्नीस रुपया कमीशन है तो बहुत है। अब चलिए और भी कुछ सर्विस, जैसे कि इसमें देखिए एक मोटर कॉम्प्रहेंसिव, किसी का, किसी गाड़ी का हम इंश्योरेंस किए थे, पॉलिसी किए थे, तो यहाँ देखिए डिटेल्स में क्लिक करते हैं तो यहाँ देखिए चौदह हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपया का रसीद निकला और इसमें कमीशन मुझे मिला है सात सौ छब्बीस रुपया। इसमें बत्तीस रुपया टीडीएस भी कटा है, टैक्स भी डेढ़ रुपया कटा है। तो यहाँ पर देखो अच्छा खासा कमीशन है। अगर आप थोड़ा पढ़े लिखे हो, जैसे कि आपको हिंदी पूरा तरह से समझ में आ जाए, इंग्लिश ना भी आए फिर भी चलेगा, लेकिन थोड़ा बहुत आए तो आपके लिए बेहतर होगा। CSC रजिस्ट्रेशन के लिए आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले TEC रजिस्ट्रेशन करो। TEC रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो भी id password मिलता है यहाँ पर लॉगिन में क्लिक करोगे। लॉगिन करने के बाद एक असाइनमेंट कंप्लीट करना पड़ता है, फिर असाइनमेंट कंप्लीट होने के बाद एग्जाम देना पड़ता है। सारा ऑनलाइन होगा, कहीं पर आपको जाना नहीं पड़ेगा। एग्जाम जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा आप csc के लिए रजिस्ट्रेशन कर दो। CSC रजिस्ट्रेशन करोगे यहाँ से, फिर रजिस्ट्रेशन करने के बाद लगभग पंद्रह दिन बीस दिन के बाद id password मिल जाता है। अब उसके बाद जो भी यहाँ सर्विस है, जितना भी सर्विस है वो सारे सर्विस में काम कर सकते हो। आगे चल के आप आधार सेंटर भी खोल सकते हो। Axis bank, ICICI bank, HDFC bank, उन सारे बैंक का सीएसपी भी ले सकते हो, बीसी पॉइंट भी ले सकते हो। मतलब ढेर सारे सर्विस यहाँ आपको मिल जाता है। मैं चाहूँगा अगर आप मैं चाहूँगा अगर आप बेरोजगार हो तो इसे आप ट्राई कीजिए, क्योंकि इसमें आपको पंद्रह सौ रुपया लगाना पड़ता है, ज़्यादा अमाउंट है नहीं। अगर आप पास कर जाते हो, आईडी मिल जाता है, तो आप अपने गांव में अच्छे खासे मार्केट जमा सकते हो, अच्छे खासे इनकम कर सकते हो। पंद्रह से बीस हज़ार क्या उससे ज़्यादा कर सकते हो। अगर आप ज़्यादा काम करो, सर्विस सर्विस में काम करोगे तो ज़्यादा प्रॉफिट होगा। और इसमें आपको थोड़ा इज्जत भी मिलता है, जैसे कि आधार का काम कभी स्टार्ट हो जाए तो उसमें भी इज्जत मिलता है। साथ में सारे सर्विस एजुकेशन एजुकेशन वाले सर्विस में अगर काम करते हो तो उसमें ज़्यादा है, जैसे कि बच्चों का ट्रेनिंग, जैसे कंप्यूटर कोर्स का सेंटर खोल सकते हो csc से ही, इसी पोर्टल से ही। साथ में बहुत सारा सर्विस है। और क्या बताएंगे, अगर आप बेरोजगार हो तो ये काम स्टार्ट कर सकते हो। और ये गवर्नमेंट का है, ठीक है। हालांकि प्राइवेट कंपनी है, csc एक प्राइवेट कंपनी है, लेकिन गवर्नमेंट जो है इसे ढेर सारे सर्विस दे के रखा है, ठीक है। जैसे पीएम किसान, देखिए यहाँ पर जो भी सरकार का नया काम आता है, जो ऑनलाइन का सुविधा हो, तो सबसे पहले csc में आता है। तो जाहिर सी बात है csc गवर्नमेंट भी इस पर भरोसा करता है, तभी तो सभी काम देता है। जैसे कि जाति निवासी आय, ये कौन इशू करता है? स्टेट गवर्नमेंट। तो स्टेट गवर्नमेंट इस पर भरोसा कर रहा है तो आप भी कर सकते हो। और इसके बारे में ढेर सारा वीडियो बना हुआ है, आप यूट्यूब में सर्च भी कर सकते हो। तो लास्ट और फाइनल में और एक बार बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले आप TEC Registration करो, TEC पास करो, उसके बाद CSC Registration करो, फिर उसके id password मिलने के बाद आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हो। TEC Registration कैसे करना है यहाँ पर वीडियो मिल जाएगा। TEC पास कैसे करना है यहाँ पर वीडियो मिल जाएगा। csc कैसे रजिस्ट्रेशन करना है यहाँ पर वीडियो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर सर्च कर लेना है आपको। जैसे कि ये वीडियो देखोगे, यहाँ पर लिखा गया CSC registration process online 2020, तो ये वीडियो देखोगे, इसमें csc कैसे रजिस्ट्रेशन करना है वो पता चल जाएगा। फिर इस ये TEC exam live, ये वीडियो देखोगे, इसमें रजिस्ट्रेशन से लेके एग्जाम पास तक आपको इस वीडियो में दिखा दिए हैं। ये तो असाइनमेंट कंप्लीट है। उसके बाद देखिए ये फाइनल एग्जाम है, तो ये वीडियो देखिएगा, इसमें फाइनल एग्जाम के बारे में बताया गया है। तो बस इस वीडियो में यही था। उम्मीद करता है वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जाना, साथ में चैनल पे नए हो तो Subscribe कर सकते हो। तो बस मिलते फिर एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहो, सीखते रहो, Work Finish.